हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to ETC Bollywood Business. मैं हूं komal nahta। आज फिर फ्राइडे आ गया है और आज दो फिल्में रिलीज हुई है, Kai Po Che और जिला गाजियाबाद। तो आइए शुरू करते हैं Kai Po Che के रिव्यू के साथ। Kai Po Che कहानी है तीन दोस्तों की जो अहमदाबाद में रहते हैं। एक तो है गोविंद यानी राजकुमार, दूसरा है ईशान दैट इज shushant singh Rajput और तीसरा ओमी दैट इज अमित साध। इन तीनों की दोस्ती बहुत गहरी है। गोविंद ट्यूशन देकर पैसा कमाते हैं एंड बाकी जो दो दोस्त हैं ईशान और ओमी खास कुछ करते नहीं हैं। बट तीनों सोचते हैं कि उन्हें कुछ बिजनेस शुरू करना चाहिए जिससे उनकी जिंदगी अच्छे से निकल सके। सोचते हैं कि क्यों ना एक स्पोर्ट्स गुड्स शॉप और स्पोर्ट्स एकेडमी शुरू की जाए, लेकिन उनके पास पैसे नहीं है एंड अंत में जाकर बहुत जुगाड़ करके वो ओमी के मामा यानी Bittu, who is a politician, that is actor Manav Kaul से पैसे लेते हैं to pay as deposit for the space they need to start the sports goods shop and the sports academy. इन तीनों में से ईशान प्रोफेशनल क्रिकेटर है, बहुत अच्छा क्रिकेट खेलते हैं, लेकिन वो अपने करियर में खास आगे नहीं बढ़ सके हैं और इसलिए वो चाहते हैं कि वो टैलेंट को ढूंढे, तराशे एंड उन्हें ट्रेन करे। और ऐसे साबरमती स्पोर्ट्स एकेडमी का जन्म होता है। ईशान एक टैलेंट को स्पॉट करता है, वो है बच्चा अली यानी मास्टर दिग्विजय देशमुख। अली बहुत अच्छी क्रिकेट खेलता है and Ishaan soon takes Ali under his wings. Ali बेटा है नसीर हाशमी यानी आसिफ बसरा का and Naseer Hashmi is also a politician just like Omi's uncle Bittu. बस फर्क यह है कि बिट्टू एक पार्टी को बिलोंग करते हैं और नसीर हाशमी उनका आर्च राइवल है क्योंकि वो दूसरी पार्टी का है। खैर अली की ट्रेनिंग शुरू हो जाती है एंड देखते ही देखते ये तीन दोस्त सोचते हैं कि उन्हें अब बेटर जगह पर अपनी sports academy and sports goods shop खोलनी चाहिए। वो मॉल में एक जगह बुक करते हैं। अगेन उस जगह के डिपॉजिट के लिए वो पैसे लेते हैं बिट्टू से यानी ओमी के पॉलिटिशियन अंकल से। अब पॉलिटिशियन बिट्टू ओमी और उनके दोस्तों की मदद इसलिए करते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें ऐसे लगता है कि ओमी को भी वो पॉलिटिक्स में घसीट लाए, खींच लाए। He is quite a shrewd operator. खैर ये sports goods shop, sports academy चल रही है, लेकिन दो हादसे ऐसे होते हैं जिसकी वजह से इस पार्टनरशिप में भी दरार पड़ती है एंड काम में भी कुछ बहुत नुकसान हो जाता है। और ये दो हादसे हैं, एक तो अर्थक्वेक होता है अहमदाबाद में और दूसरा जो गोधरा मैसेकर हुआ था जहां पर ट्रेन के कंपार्टमेंट को आग लगा दी गई थी एंड बहुत लोगों ने जान खो दी थी, उसके बाद उसके आफ्टरमैथ में जो अहमदाबाद में रायट्स होते हैं उसको लेकर बहुत हलचल मच जाती है एंड इस पार्टनरशिप में दरार आ जाती है, दोस्तों में फूट पैदा होती है। इन द मीन टाइम एक अलग सा रोमांटिक ट्रैक भी है between Govind that is Rajkumar and Ishaan sister Vidya that is Amrita Puri. और जो गोधरा मैसेकर हुआ था उसमें ओमी के पेरेंट्स की भी हत्या हो जाती है। तो ये जो कम्युनल फ्लेयर अप होता है अहमदाबाद में आफ्टर द गोधरा मैसेकर, उससे क्या असर पड़ता है इन तीनों दोस्तों की दोस्ती में, पार्टनरशिप में एंड इनके काम में। And what about Ali? Ishaan ने एक सपना देखा था कि अली को पहले रणजी ट्रॉफी मैचेस खिलवाएंगे और उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेटर बनवाएंगे। तो क्या ईशान का सपना साकार होता है? क्या अली वाकई में इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हैं? एंड अंत में साबरमती स्पोर्ट्स एकेडमी को क्या होता है? इन तीनों दोस्तों के बीच में रिलेशनशिप कैसा रहता है? The answers to all these questions are revealed towards the climax of the film and in the end of the film. जैसा हमने पहले भी आपको बताया, ये फिल्म आधारित है चेतन भगत की best selling novel the three mistakes of my life पर और इसका स्क्रीन अडेप्टेशन किया है चार राइटर्स ने, पुबाली चौधरी, सुप्रतीक सेन, अभिषेक कपूर और चेतन भगत ने। The first half is very interesting, specially जो बॉन्डिंग बताई गई है तीन दोस्तों की एंड अली की जो ट्रेनिंग होती है, वो पोर्शंस बहुत ही इंटरेस्टिंग है। प्लस कैरेक्टर्स इतने लाइकेबल है, इतने लवेबल है कि आपको जो ड्रामा अनफोल्ड हो रहा है वो देखने में मजा आता है। Plus the atmosphere is very authentic, बहुत रियल लगती है फिल्म। जो सेकंड हाफ है उसमें उतना मजा नहीं आता है जितना कि आना चाहिए था, बिकॉज जो चीजें प्रॉमिस की गई थी ऑडियंस को वो ना दिखाकर कुछ और ही दिखाया गया है। कहने का मतलब है कि गोधरा मैसेकर आफ्टरमैथ में जो अहमदाबाद में कम्युनल राइट्स होते हैं, उन राइट्स को और उसके बाद क्या-क्या होता है उन सब चीजों को इतना प्रोमिनेंस दिया गया है कि the main story of the three friends and of Ali's training at the hands of Ishaan takes a back seat. वैसे the hopes for an emotional and super dramatic latter part of the film had been raised, क्योंकि ईशान जब अली के पिताजी से बात करते हैं और कहते हैं कि मैं अली को घर लेकर जाता हूं, and after that he agrees to stay back because Ali का सिलेक्शन होने वाला है next day. So one as an audience, one waits to see कि in the midst of all this communal tension, riots जो हो रहे हैं, उस बीच में ईशान कैसे अली को सिलेक्टर्स तक पहुंचाते हैं एंड कैसे अली का rise to stardom and international player होता है।
ऑफ कोर्स राइटर्स ने क्या किया है, they have shown a leap of 10 years और 10 साल के बाद क्या हुआ है, अली एक इंटरनेशनल स्टार बन गया है, नहीं बन गया है, वो सब दिखाया है। लेकिन what the audience wanted to see was the process, not what has happened in the end. एक सेक्शन ऑफ द ऑडियंस है जिसे हम क्लास ऑडियंस कहते हैं, the big city audiences, the multiplex frequenting audiences, उन्हें जैसा ड्रामा अनफोल्ड होता है वो देखने में बेहद मजा आएगा because they are the thinking audience and they can imagine कि क्या हुआ होगा। लेकिन the large base of, uh, masses and the single screen cinema audience and the audience frequenting the lesser multiplexes, उन्हें they want everything underlined, everything explained, और उन्हें वो इमोशनल हाई, ड्रामेटिक हाई जो कि मिलना चाहिए था वो जब नहीं मिलेगा उन्हें सेकेंड हाफ में उतना मजा नहीं आएगा। प्लस जो रोमांटिक ट्रैक है बिटवीन गोविंद एंड विद्या, तो ये बात हो चुकी है कि जब ईशान को पता चलेगा कि उनकी बहन का अफेयर उनके गहरे दोस्त के साथ है, तब क्या होगा। Therefore the audience actually waits for that confrontation. वो कॉन्फ्रंटेशन होता है, लेकिन इतना छोटा कॉन्फ्रंटेशन है कि ऑडियंस को उस सीन में भी जो ड्रामेटिक हाई, जो इमोशनल हाई मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है। तो the second half actually lets down the audience in a way, at least the mass audience, the non thinking audience, because the second half shifts in focus, you can say it goes on a tangent. Having said all this, it must be added कि फिल्म की मेकिंग इतनी बढ़िया है, एटमॉस्फेयर इतना रियलिस्टिक है, एंड जो माहौल क्रिएट किया गया है, जो दोस्ती बताई गई है इन तीन दोस्तों के बीच में, ये सारी बातें इतनी अच्छी है कि ये सब चीजें दिल को छू जाती है। और इसलिए ये जो ड्रॉबैक्स हमने बताए हैं स्क्रीन प्ले के, वो ड्रॉबैक्स खास मायने नहीं रखते हैं, because all these good points actually overshadow the drawbacks. ये फिल्म अहमदाबाद में स्थित है एंड गुजरात के जो कल्चरल न्यूएंसेस है they are so beautifully highlighted कि आपको ऐसे लगता है कि आप गुजरात में ही आ गए हैं। फिल्म के डायलॉग्स बहुत अच्छे हैं एंड सीधे दिल को जाकर छूते हैं। Every dialogue is measured, language is measured. Rajkumar ने काम इतना बढ़िया किया है that it seems this role, this character of Govind was written for him and only for him. He is a fine actor, a brilliant actor. उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके एक्सप्रेशंस, उनके न्यूएंसेस, उनका बोलने का तरीका, डायलॉग डिलीवर करने का तरीका, all are in such complete sync with each other कि आपको लगता है गोविंद का किरदार आपके सामने खड़ा है एंड गोविंद है, राजकुमार नहीं है जिसे आप देख रहे हैं। In one word, he is outstanding. Ishaan की भूमिका निभाते हुए Sushant Singh Rajput in his maiden attempt on the big screen is outstanding. Sushant Singh Rajput is very natural and कभी-कभार तो आपको ऐसे लगता है कि ये एक्टिंग कर ही नहीं रहे हैं, बस रोजमर्रा के जीवन में जैसे बोलते हैं वैसे बोल रहे हैं। So good is his performance. In fact Sushant Singh Rajput has all the trappings of a star. Amit Sadh ने भी काम अच्छा किया है। ओमी की भूमिका उन्होंने भी बहुत अच्छे से निभाई है and he gets all his expressions very right. Actually उनका जो काम है वो सेकंड हाफ में ज्यादा आता है, so he suffers because the second half goes on a slight tangent, but otherwise his work is also good. Amrita Puri is cute and endearing, बहुत अच्छा काम किया है and she is natural to the core. Manav Kaul जो बिट्टू की भूमिका निभाते हैं, politician Bittu, he is done a very nice job and he is good looking also. He makes for a handsome villain. Then there is Asif Basra, another good actor, and इस फिल्म में भी उनका काम डेफिनेटली बहुत अच्छा है। Master Digvijay Deshmukh is cute और उनकी डबिंग इतनी अच्छी है कि उनके डायलॉग्स में लोगों को हंसी आती है। There is also Muni Jha in the role of Ishan's father. Muni Jha ने भी काम बहुत ही अच्छा किया है। छोटा सा रोल है लेकिन जब भी वो आते हैं सीन में अपनी छाप छोड़ जाते हैं। All the others lend good support. Direction का जहां तक सवाल है, अभिषेक कपूर का निर्देशन है इस फिल्म में and his direction is splendid. उन्होंने बहुत ही ऑथेंटिक एटमॉस्फेयर क्रिएट किया है, बहुत ही रियलिस्टिक फिल्म बनाई है and he has extracted great work from out of his actors. Film का संगीत दिया है अमित त्रिवेदी ने एंड गाने बेहद अच्छे हैं। एक तो the sound is very wonderful, it's refreshing, very refreshing sound and दो गाने शुभारंभ और मांझा, ये दो गाने तो डेफिनेटली हिट्स हैं एंड मीठी बोलियां is also a very sweet song. Swanand Kirkire के लिरिक्स आर अवार्ड विनिंग, खासकर मांझा वाले गाने में एंड शुभारंभ वाले गाने में the lyrics, the words are beautiful. Mansi Agarwal और जयेश प्रधान की कोरियोग्राफी है एंड जो गानों का पिक्चराइजेशन हुआ है that's also quite refreshing and quite real. Hitesh Soni के बैकग्राउंड स्कोर के बारे में कहना पड़ेगा, it is brilliant. Cinematography, camera work Anay Goswami का है and that is splendid, wonderfully shot film. Parvez Firoz के एक्शन सीन्स हैं and the action scenes do provide for thrilling moments. Then the sets, the sets are also very authentic and very beautiful, and Deepa Bhatia की editing deserves distinction marks. Fantastic editing. तो overall Kai Po Che is a very beautifully made film, a very wonderfully enacted film with good sound, music, background music, ये सब बहुत अच्छे हैं। लेकिन द फैक्ट रिमेन्स कि ये एक क्लास अपीलिंग फिल्म है जो सिलेक्ट मल्टीप्लेक्सेस में एंड बड़े शहरों में डेफिनेटली अच्छा बिजनेस करेगी, but it will win more critical acclaim than do business at the box office, क्योंकि मासेस को ये फिल्म कम पसंद आएगी, छोटे सेंटर्स में, B and C class centres में, plus single screen cinemas and lesser multiplexes में इसका बिजनेस कम रहेगा। ओपनिंग की अगर बात करें तो कुछ जगहों पर इसकी ओपनिंग अच्छी है, but a lot of places the film has opened to dull houses.